Awesome, so welcome to this video. तो आज के video में मैं आपको intraday के लिए एक फॉर्मूला देने वाला हूं जिससे आप intraday में कंसिस्टेंट इनकम बना सकते हैं, जहां से आप एक मिनिमम रिस्क के साथ में मैक्सिमम रिवॉर्ड को कैप्चर कर सकते हैं। जो एक नए ट्रेडर्स होते हैं वो intraday में लॉस ही करते हैं। उसकी तीन सबसे बड़ी वजह होती है जो मैं आपको फॉर्मूला देने के पहले बताना चाहता हूं। सबसे पहली वजह, दे ट्रेड ऑन मुझे लगता है। The day I am shooting this video, जिस दिन पे मैं video शूट कर रहा हूँ, आज के दिन पे बैंक निफ्टी में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी थी, बट डिस्पाइट ऑफ that बहुत लोग ने आज लॉस किया होगा just because they trade on मुझे लग रहा है कि यहाँ पे सपोर्ट हो जाएगा, मुझे लग रहा है यहाँ पे रेजिस्टेंस हो जाएगा, मुझे लग रहा है आज ये ऑल टाइम हाई फट जाएगा। Reason number two of loss, extreme emotional trading. चाहे ग्रीड के साथ में ज्यादा क्वांटिटी खरीदना, ग्रीड के साथ में क्वांटिटी खरीदी हुई को होल्ड करना, या फियर के साथ में उसको जल्दी बेच देना, इमोशंस के साथ ट्रेड करना। और तीसरी गलती, trading without a system, trading without a framework. And आज मैं आपको एक वही फ्रेमवर्क देने वाला हूँ, फॉर्मूला देने वाला हूँ, जो एग्जीक्यूट करके आप अपने ट्रेडिंग में एक नेक्स्ट लेवल पे जा सकते हो। तो जो फॉर्मूला का नाम है वो है plan focus. Plan focus is basically a abbreviation जहां पे हर लेटर पे मैं आपको एक एक्सप्लेनेशन दूंगा, एक वे दूंगा, एक फ्रेमवर्क दूंगा जो आप एग्जीक्यूट करके intraday में काम कर सकते हो। अगर आप में से कोई इंग्लिश पढ़ा हुआ है तो कहेगा सिद्धार्थ फोकस का स्पेलिंग गलत है, but okay, it's a abbreviation and I will explain you the whole stuff. So सबसे आता है पहले पी, और पी का खुद का जो वर्ड है that is plan itself. Intraday में जब आप जाते हो सुबह सवा नौ बजे मार्केट की जब बेल बजती है, वो टाइम पे you should have a plan on a piece of paper. एक पेपर के ऊपर प्लान चाहिए कि कौन सा स्टॉक लेना है, एंट्री कहाँ पे करनी है, स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है, टारगेट कहाँ पे रखना है, आरएसआई यूज करने वाले हो या बोलिंजर बैंड यूज करने वाले हो, वॉल्यूम्स यूज करने वाले हो या ओबीवी यूज करने वाले हो, प्राइस एक्शन में कौन सा प्राइस एक्शन का पैटर्न यूज करने वाले हो, double top, double bottom, triangle, head and shoulder, flag, कौन सा चार्ट पैटर्न या कौन सा प्राइस एक्शन पैटर्न को फॉलो करोगे, ये पेपर पे लिखा हुआ होना चाहिए। उसे ही कहते हैं प्लान। और कुछ चीजें जो मैं आपके प्लान में इंक्लूड करना चाहूंगा, that is when to sit idle. कब ऐसा आएगा जब कुछ नहीं करेंगे मार्केट में, जैसे आज का दिन था, कुछ नहीं करना था आज के दिन में। व्हेन टू पिरामिड, कौन सा ऐसा दिन होगा जहां पे अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो हम टारगेट बुक नहीं करेंगे, but we will add more quantity, quantity, quantity. ये कब करेंगे? एंड लाइव मार्केट में एनालिसिस नहीं करना है तो ऑफ द मार्केट एनालिसिस कब करेंगे? All this, all this should be the plot. Plot क्या होता है? Part of your plan. That was the first word. Then L, which stands for limit. You need to limit your trades. One of the best example आज के टाइम पे हम अगर देखेंगे तो विराट कोहली इन क्रिकेट। क्या विराट कोहली हर बॉल पे सिक्सर मारने का ट्राई करेगा? The answer is no. पहले वो आएगा, थोड़ा सा खेलेगा पिच पे, पिच को भांपेगा, इंग्लिश में क्या बोलते हैं भांपेगा को, पिच को चेक करेगा बेसिकली कितना बॉल बाउंस हो रहा है, कितना बॉल स्विंग हो रहा है, थोड़े से ओवर्स बिताएगा पिच पे, and then maybe he will start playing. And even तभी भी वो बॉल के मेरिट पे खेलेगा एंड नहीं कि हर बॉल को फोर या सिक्स मारने की कोशिश करेगा। That's about the limit. You need to limit your losses, that's so obvious. But then I want to start with lim- limit your emotions. जब हम सवा नौ बजे मार्केट में आते हैं, साढ़े तीन बजे मार्केट छोड़ते हैं, ये पूरे के पूरे क्लॉक के दौरान, पूरे के पूरे साइकिल के दौरान हम कितने इमोशनली ट्रिगर हो रहे हैं, ये समथिंग बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है। एंड यही एक डिफरेंशिएटर है प्रॉफिटेबल ट्रेडर के बीच में, लॉस मेकर ट्रेडर के बीच में। आज मैं भी खुद अपनी ज़िंदगी में झांक करके देखूँ तो मुझे लगता है यही एक सबसे बड़ी चीज़ थी जो मिसिंग थी बहुत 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 सालों तक, कि इमोशंस को कंट्रोल ना कर पाना। And then I will say कि इसका सोल्यूशन भी साथ में आ, लेते जाओ, which is a Vipassana meditation. कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी उस पर, which I highly recommend to watch that. Vipassana meditation is basically दस दिन का मेडिटेशन का कोर्स होता है जो एब्सोल्युटली फ्री है, हंड्रेड परसेंट वहाँ पे रहना, खाना पीना सब कुछ फ्री है। So I highly as a trader मुझे उससे फ़ायदा हुआ है एंड मैं आपको वही रिकमेंड करता हूँ कि आप भी आपके शहर में सर्च कीजिए that Vipassana in let's say Lucknow, Vipassana in Gujarat, then you will find centers around you and you can go and learn that meditation technique, जिसके वजह से वो सवा नौ से साढ़े तीन के बीच में हम इमोशंस को कंट्रोल कर पाए। देन अ बिग पॉइंट, जब हम मार्केट में आते हैं जो हम सबसे ज़्यादा लेके आते हैं, क्योंकि पैसे तो हम बड़े थोड़े से लेके आते हैं, पर हम अगर कोई चीज़ बहुत ज़्यादा लेके आते हैं, आप भी मैं भी, वो है एक्सपेक्टेशंस।
उस एक्सपेक्टेशंस को लिमिट करना है, क्योंकि हम अगर मार्केट में पहले दिन पे आके बड़ी एक्सपेक्टेशंस ले करके आते हैं, then in that scenarios expectation match नहीं होती है, लॉसेस होते हैं एंड देन कॉन्फिडेंस भी नीचे जाता है। जनरली आई बिलीव ये दोनों साथ में चलते हैं। If you make money your confidence goes up, if you lose money your confidence comes down. तो आपको ये मैनेज करना है विथ अ लो एक्सपेक्टेशन। अगर आप लो एक्सपेक्टेशन के साथ में मार्केट में आते हो, थोड़े थोड़े पैसे बनाते हो, कॉन्फिडेंस ज़्यादा होगा एंड जो आपको इवेंचुअली हेल्प करेगा मार्केट के अंदर। देन लिमिट योर रिस्क. इस पे मैं शायद अगले दो घंटे नॉन स्टॉप बात कर सकता हूँ। जब आप एज ए intraday ट्रेडर नए होते हो, हमें वो बड़े सपने तो देखने हैं, लेकिन शुरुआत सौ रुपए से करनी है। शुरुआत में सौ रुपए का रिस्क, सौ रुपए का रिस्क, सौ रुपए का रिस्क, सौ रुपए का रिस्क। सो अगर पांच ट्रेड भी स्टॉप लॉस हो जाते हैं, still you are in a loss of five hundred rupees and that is acceptable, that's okay. Market को हमें पहले छोटे-छोटे लॉसेस से सीखना है, सो दैट कभी हमें बड़े लॉसेस ना हो। उसके बिना तो नहीं ही चलेगा मेरी जान, नहीं ही चलेगा। देन लिमिट योर कैपिटल. ये I don't think so it's very common advice, कोई आपको कहेगा limit your capital. I am telling you, पहले जब मार्केट में आते हो रिस्क तो सौ सौ रुपए का लो, वो तो अलग बात है, पर कैपिटल भी पूरा मत डाल दो। लेट्स से आप you are a moderately successful in your career और इन योर जॉब, लेट्स से आप मार्केट में आना चाहते हो पाँच लाख रुपए लेकर के, मैं आपको रिकमेंड करूंगा पहले सिर्फ पचास हज़ार लेकर के आओ एंड धीरे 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 उसके सीखो and then bring maybe one lakh, then maybe one lakh, then maybe one lakh. सीधा पाँच पच्चीस पचास लाख से नहीं आना है मार्केट में। फिर हम कहते हैं ओ मार्केट रिस्की है, और मार्केट रिस्की नहीं है, आप और हम रिस्की है, मार्केट रिस्की नहीं है। फिर से बोल रहा हूं, शायद आप और हम रिस्की है जो हमने पहली बार में सीधे पांच लाख रुपए या पच्चीस लाख रुपए लगाने की सोची। The first step is small, so limit your capital employment in market and then once you make some money, then और थोड़ा पैसे लाओ और थोड़े पैसे लाओ और थोड़े पैसे लाओ, उस हिसाब से डेफिनेटली आप अपना कैपिटल बढ़ा सकते हो। But step one, limit your capital. Then limit your stocks. जो हमारा UFWP signature event होता है उसमें मैं ये चीज़ हमेशा कहता हूँ कि कभी भी दस स्टॉक के ऊपर नहीं जाना है। टेन स्टॉक मैक्स, दस हाईएस्ट बारह स्टॉक। अगेन वो तो मैं normal positional and long term की बात कर रहा हूँ। अगर आप intraday करते हो, one stock, maximum two stocks, that's it. So if you are going for a long term और positional to long term trading, दस स्टॉक मैक्स, शॉर्ट टर्म ट्रेड कर रहे हो, intraday ट्रेड कर रहे हो, एक स्टॉक दो stock, this is one more very big mistake which people make. Options तीन चार जगह के खरीद के रख लिए, अभी सारी पोजीशन साथ में मैनेज कर रहे हैं। बैंक निफ्टी की भी दो कॉलें पड़ी है, निफ्टी की दो पुट्टे पड़ी है, दो तीन स्टॉक पड़े हैं, हाँ दो स्क्रीन लगा करके चल रहा है। No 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 no, limit your stocks. Then the next is average. Average का मतलब मूविंग एवरेज नहीं है, एवरेज का मतलब है you are average of five stocks you hold, you are average of five stocks you enter, you are average of five stocks you exit, you are average of the risk management mechanism which you use. थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके बताता हूँ। अगर आप ये पांच स्टॉक्स होल्ड करते हो जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, देन आपकी प्रॉफिटेबिलिटी इनकी एवरेज है। अगर आप ये पांच स्टॉक होल्ड कर रहे हो जो स्क्रीन पे दिख रहे हैं, तो आप उस लॉसेस का एवरेज लॉस आपको हो रहा है। अगर आप सही ट्रेंड पकड़ते हो तो उसका एवरेज आपको मिलता है, और आप गलत ट्रेंड पकड़ते हो तो उसके एवरेज का लॉस आपको मिलता है। बेसिकली व्हाट वी होल्ड और what we have is a sum total of stock which we are holding, चाहे हमारा डायरेक्शन सही है या गलत है उसके हिसाब से। अगर मैं आपको इसको दूसरी भाषा में मुझे बताना हो, then I can say don't catch a falling knife. ये जो चक्कू ऊपर से जब गिर रहा है उसे कैच नहीं पकड़ते हैं। अगर इसको ऑपोजिट करके बताना हो, then I can say don't try to catch a launched rocket. जो रॉकेट लॉन्च हो चुका है, ऊपर की तरफ फट रहा है, उसको पकड़ने की कोशिश मत करो और उसको ऊपर जाने दो, और जो चक्कू नीचे गिर रहा है उसको नीचे गिरने दो। जनरली जो नए ट्रेडर्स होते हैं वो ये सबसे बड़ी गलती करते हैं कि उन्हें लगता है कि ओ अब ये सस्ता है, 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 and they always want to catch the bottom. इसका ही रिवर्स कर दूं तो कई बार कई बार ऐसा हुआ होगा दैट मुझे सवाल आता है कि और कितना ऊपर जाएगा, और कितना ऊपर जाएगा, और कितना ऊपर जाएगा, और कितना ऊपर जाएगा। एंड इसीलिए stockmarket की दुनिया में कहा जाता है दैट भाव भगवान छे, price is supreme and we need to follow the price. अगर सेम चीज़ को मुझे आखिरी एग्जाम्पल से बताना हो तो मैं आपको ये बता सकता हूँ कि अगर कोई शिप डूब रही है, इफ शिप इज सिंकिंग, तो आप क्या करोगे? आप लाइफ जैकेट पहन करके दूसरी शिप में जा करके किनारे पे पहुंचने की कोशिश करोगे। एंड एग्जैक्ट वही हमें stockmarket में भी करना है कि हमें सही शिप में बैठना है और हमें अपने गोल के तरफ जाना है, किनारे के तरफ जाना है। Then N stands for listen.
आप कहोगे सिद्धार्थ एल आता है एन नहीं आता, नहीं, लेकिन वो लिसन के एंड में एन था ना, तो मैंने थोड़ा एडजस्ट करके बना लिया ये। Okay, so listen, we need to listen to the market. Market अगर आज के दिन के जैसा सुपर वॉलेटाइल है, you don't need to trade. अगर मार्केट किसी दिन पे प्रॉपर ट्रेंडिंग मार्केट चल रहा है, we need to listen to the market. अगर मार्केट किसी दिन पे एक्सट्रीम बेरिश मूड में है, we need to listen to the market. Market कभी क्वाइट साइडवेज में है, we need to listen to the market. Respecting market's behavior and trading according to the market behavior is the key. ये लेसन आपको जिस दिन समझ में आ गया, I can say welcome to the professional traders club. You need to understand to listen to the market. जो हो रहा है, जैसा हो रहा है, उसे वैसा देखना और उसे वैसा ट्रेड करना। Then focus F which stands for the flow. जो मैं अभी एग्जैक्टली बोल रहा था, we need to go with the flow. अगर फ्लो इस डायरेक्शन में है, जो बहुत आसानी से आप कोई मूविंग एवरेज लगा करके देख सकते हो। Let's say add a 44 simple moving average. अगर हम इसे ऐड कर देते हैं, ये निफ्टी का चार्ट है, अगर ये ऊपर जा रहा है देन इट्स अज्यूम्ड कि market can go up further. अगर ये नीचे की तरफ है देन इट इज अज्यूम्ड कि मार्केट और नीचे जाएगा। इसीलिए कहा जाता है trend is your friend until it bend. Trend ही आपका दोस्त है जब तक वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चल रहा है। हमें फ्लो के साथ में ट्रेड करना है, ना ही कि फ्लो के अगेंस्ट ट्रेड करना है। Then the flow in risk. For example, आपके एक दो बहुत बड़े लॉस हो गए हैं, now you need to stop that flow. आपको अब लॉस वाले फ्लो में बहना नहीं है, you need to cut your flow. Maybe stop trading for a one week और टू वीक, एक दो हफ्ता ट्रेडिंग लाइक बंद कर दीजिए, रुकिए थोड़ा टाइम, देखिए मार्केट को ऑब्जर्व कीजिए, अपनी गलतियों को सुधारिए एंड वो लॉस के फ्लो से बाहर आओ। और एक तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट फ्लो में, when you get a mega mega profit, जो आप अगर ट्रेडिंग करोगे consistently then you will make some mega profits. वो टाइम पे stop trading, because if you have a super flow of money अचानक से, तो वहां पे इमोशन सही से काम नहीं करेंगे, वहां पे सही क्वांटिटी, सही स्टॉक, सही डायरेक्शन, कहीं ना कहीं पे कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी। सो वो टाइम पे cut your flow, stop for some time and then again start with a basic. जो आपने पुराने कैपिटल से ट्रेड कर रहे थे वही कैपिटल से धीरे धीरे फिर से शुरुआत कीजिए। Then O, which stands for the power of one. One. What do I mean by one? One means you should trade with a one system, one method, one rule. अगर मैं और इसको एक्सटेंड करना है, then maybe a one mentor, maybe a one program. You need to focus on a one thing. See, you can learn from maybe many people on YouTube, but at the end of the day, हम सबको मेंटर बना के सबको फॉलो करेंगे तो किसी को फॉलो नहीं करोगे, किसी की नहीं सुनोगे, कभी प्रॉफिट नहीं होगा। You need to find a person जिसके साथ आप कनेक्ट कर पाते हो दिल से। If it, if you are able to connect with someone, then you need to stick with it and उनके हर वीडियोस देख करके उनसे सीखने की कोशिश कीजिए, उनको फॉलो करने की कोशिश कीजिए, उनसे सीखिए and then maybe implement in your market with very little risk. So power of one. Then C, which stands for cut. Cut your finger or you have to cut your hand. छोटी सी उंगली ही काट लो या हाथ काटना पड़ेगा। एक बहुत बड़े ट्रेडर ने बात कही that cut your small loss, cut your small losses और sooner or later you have to cut the mother of all losses. छोटे छोटे लॉस बुक करते जाओ, नहीं तो एक बहुत बड़ा लॉस बुक करना पड़ेगा। This is the one habit जो आपको मार्केट में जिंदा रख सकता है, और अगर आप जिंदा रह सकते हो मार्केट में तो आज नहीं तो कल पैसा बना सकते हो। पर अगर आपने पहले ही दो चार छः महीने में बड़े फटके खा लिए, किसी की बातों में आकर, किसी की बातों को सुनकर, किसी की सिस्टम फॉलो करके, तो कुछ नहीं होगा। See, you learn from everyone, आप सबसे सीखो, सब कुछ करो, बट रिस्क मैनेजमेंट में इतना तगड़ा कंट्रोल होना चाहिए कि आठ दस लॉस हो जाए तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता है। That's why cut, cut and cut. अगर कोई शब्द है जो मैं आ, चाहूंगा आपके ट्रेडिंग डेस्क के सामने लिखा हुआ हो पोस्टर बना के, तो वो होगा C U T, cut, cut your losses. Yeah then step by step. What do I mean by step by step? You need to trade step by step. सीधा ट्रेडिंग नहीं होता है ये, एक प्रॉपर स्टेप्स में अगर जाते हो तो ही आप लॉन्ग टर्म में पैसे बना सकते हो। इसको मैं डीपली कवर करता हूँ जनरली मेरे इवेंट्स के अंदर, बट अभी मैं आपको एक बार उसका समरी देना चाहूँगा that number one stage is learn, step two is trade small, step three is twenty one trade trial rule, then the next step is make some money, then comes के आप ट्रेड कर रहे हो, then comes के आप स्केल कर रहे हो, then comes के आप रिव्यू कर रहे हो, एंड then comes के आप इंप्रूव कर रहे हो, and then you make money. But most of the time, most of the traders directly want to make money. Yeah, I I I really invite you to UFWP, जो हमारा इवेंट होता है, जस्ट 1050 with 100% money back guarantee. 100 से ज़्यादा वीडियो ऐप में, 2 दिन का इवेंट, सब कुछ बैठो, मज़ा नहीं आया पूरा पैसा वापस, ये ईमेल आईडी है। सो इस पर रजिस्टर करो, आओ देखो सीखो 2 दिन के लिए, एंड देन सी कि किस तरीके से आप मंथ एंड में 2 घंटे दे करके, वीकेंड में 15 मिनट दे करके एक आप मल्टी बैगर स्टॉक्स को ढूंढ सकते हो एंड किस तरीके से you can grow in market. So I invite you for that. या एनीवेज, अभी हम इस स्टेप्स uh, पे स्टिक रहते हैं। सो बेसिकली ये स्टेप्स है जो फॉलो करके ही पैसा बन सकता है। सीधा अगर पैसा बनाने जाओगे तो नहीं बनेगा। या and then the last point is learn to short the market, because जब मार्केट शॉर्ट करोगे, जब मार्केट नीचे जाता है, वो टाइम पे पैसा आसान होता है बनाना, फास्ट पैसा बनता है, स्टॉप लॉसेस के चांसेस कम हो जाते हैं एंड ऑल्सो बहुत कम मौके होते हैं और कम लोग इन मौकों को भुना पाते हैं। So learn to short. Yeah so that's the formula for your intraday trading. इसको अगर आप इम्प्लीमेंट करते हो हर चीज़ को, then I am sure your intraday trading will grow. Yeah awesome. चलो तो नेक्स्ट फ्राइडे 9 बजे क्या देखना चाहोगे मुझे कमेंट करके बताना। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। सबसे बड़ा पॉइंट आपने इस वीडियो में से क्या सीखा वो मुझे बताना। सो, आज के वीडियो का that was the formula plan focus, P L A N F O C S S. ये फॉलो करके आप यहाँ तक पहुँच सकते हो जहाँ तक आपको पहुँचना है। बाकी I'll meet you next Friday 9 p.m. Till that time, be disciplined, because discipline is one of the most important thing to make money in stock market.